Microsoft PowerPoint 2010 Microsoft PowerPoint 2010 में आज हम देखेंगे कि हम किस तरीके से themes को अपलाय कर सकते हैं हमने एक presentation मनाई यह जिसमें हम आपस दू सेक्शन है अब इन दो सेक्शन में हमने सिर्फ अभी अपना content लिख और पिचर्स इंसर्ट करी हैं इसके लावा भी हमने कोई theme अपलाय नहीं करी इसके तो हम किस तरीके से इसके पर थीम अपलाय कर सकते हैं और किस तरह इस presentation को एक लुक दे सकते हैं खुबसूरत बना सकते हैं वह हम देखेंगे ribbon के अंदर हमारे पास design का tab मौझूद ता है design के tab में हमारे पास themes मौझूद है themes के अंदर हमारे पास काफी सारी themes यहां पर पहले से built-in हैं जो हमें नजर आ रही है जो हमारे प्रेजनिशन को लुक दे सकते हैं अगर हम इस drop down पर क्लिक करें तो हमारे पास काफे सारे थीम्स हा जाती है अगर मैं कोई भी थीम इसके उपर अप्लाए करता हूँ जैसे अगर मैं इसके उपर ये थीम अप्लाए करता हूँ तो ये थीम हमाई जितनी भी स्लाइट्स मौजूद है सब के उपर अप्लाए हो जाती है हमाई section 1 पे भी और हमाई section 2 के उबर भी पट अगर मैं चाह रहा हूँ कि जो मैंने theme slack करिये इसका color मुझे पसंद नहीं आ रहा और मैं इसका color change करना चाह रहा हूँ तो इसके बरावर में हमाई पास एक color का option मुझूद है अगर मैं इस पे click करूँ तो में पास काफी सारे colors combination आ जाते हैं जिसके जरी मैं इस theme का color भी change कर सकता हूँ जैसे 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 मैं colors पे circle लेके जाऊँगा ऐसे वैसे ये मुझे theme apply करके बताता रहागा अगर मैं ये theme slack कर लेता हूँ तो हमाई जितनी भी slides हैं सबके उपर ये theme apply हो जाती है अगर हम इसको view में देखें यहां पर हमाई पास ये इसका इस तरीके से अगर हम देखें तो यह हमें दोनों section को बता रहा है अलग अलग करके ना हम normal view में लेका जाते हैं अब अगर हम चाह रहे हैं कि इन तीन slides में से एक अलग theme apply करना अगर मैं second slide के उपर कोई दूसरी theme apply करना चाह रहा हूँ तो मैं simply यह करूँगा अगर मुझे black वाली theme apply करने से के उपर मैं right click करूँगा apply to selected slide click तो सरिफ इस slide के उपर वो theme apply होगी बाकी सारी slides अपनी परानी हालत में रहे हैं इसके लावा हम बात करते हैं font के हावाले से के हमारे पास जो text लिखा हुआ है हम उसका font किस तरीके से change कर सकते हैं fonts दे सकते हैं color के नीचे हमारे पास एक font का option मौजूद है और हम इस पे click करें तो यह हमें साथ साथ view भी दिखाता जा रहा है कि जो हमें select करना है हम वो font यहाँ से select कर सकते हैं अब मैंने यह select लिया तो यह font apply होगया है इसी तरीके से अगर हम चाहरे हैं कि अपने section 2 पे दूसरी theme apply करना जो section 1 पे theme है उससे हट के यहाँ पे दूसरी theme apply करना तो उसके लिए हम section को select करेंगे then drop down और मैं green वाल यह अगर चाहरा हूँ apply करना तो मैं simply click करूँ है तो यह हमारी section B के उपर पूरी theme apply हो जाए है और यह काम हम slides sorter view से भी कर सकते हैं यहाँ पे आगे हम इसको select करेंगे and then अगर हम यह theme change करनी है तो हम theme को change भी कर सकते हैं तो इस तरीके से हम कोई भी theme apply कर सकते हैं अपनी presentation को खुबसुरत बनाने के लिए उसको color दे सकते हैं उसके phone change कर सकते हैं ताके हमाई presentation का एक look आ जाए और इसको present करने में अच्छा लगए तक यू वर वाचिंग इस वीडियो